नमस्कार दोस्तों, अगर आप प्लॉट खरीदने के इच्छुक हैं या आप एंड यूजर हैं या आप एक इन्वेस्टर हैं तो दोनों के लिए ये वीडियो परफेक्ट है। चाहे आप इन्वेस्टमेंट के लिए प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और प्लॉट खरीदना चाहते हैं, या आप रहने के लिए प्लॉट खरीदना चाह रहे हैं, चाहे वो गुड़गांव में हो या सोहना के अंदर हो। लेकिन आज मैं इस वीडियो के अंदर कुछ महत्वपूर्ण चीजें आप लोगों के साथ वो शेयर करने वाला हूं, क्योंकि आप इस टाउनशिप को मिस कर रहे हैं। इसकी जो बेनिफिशियल जो चीजें हैं वो आगे बहुत बड़ा प्रॉफिट आपके लिए ये लेके आएंगी। और जो डेवलपमेंट सोहना की है, मैं बेसिकली इस वीडियो के अंदर आपको सोहना की एक टाउनशिप के बारे में जिक्र करूंगा, जिसकी डेवलपमेंट ज्यादातर लोग नहीं जानते हैं कि इसकी एक्चुअल में कहां से कनेक्टिविटी होगी और सोहना में जो DMIC actual कहां से है और किस हिसाब से है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। अगर वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आप, मैं कहता हूं कि 100% इस टाउनशिप के अंदर आप कंटिन्यू करेंगे। और ये टाउनशिप अगर आपने मिस कर दी तो फ्यूचर के अंदर जो बड़ा प्रॉफिट आप लेना चाहते हैं वो नहीं ले पाओगे। जिसको बोलते हैं ना भाई, आपने जो चीजें आज अंडर डेवलपमेंट में खरीदी हैं तो कल वहां पे डेवलपमेंट तो होनी है, लेकिन उसका रिटर्न भी आपको बड़ा मिलता है। एक इन्वेस्टर होता है जो डेवलपमेंट के अंदर हाई रेट के अंदर प्रॉपर्टी खरीदता है जो दिखती है, और हाई प्रॉफिट के में हाई वैल्यू में खरीद के और हाई प्रॉफिट नहीं गेन कर सकता। लेकिन अंडर डेवलपमेंट एरिया एक ऐसा एरिया होता है जहां के ऊपर आपको सस्ती तो रेट में मिलती है और आपको ये पता होता है कि यहाँ पे डेवलपमेंट तो होनी है, क्योंकि लैंड जब बेचते हो तभी रिटर्न देके जाती है। और लैंड की जो इन्वेस्टमेंट होती है वो थोड़ी लंबी होती है, क्योंकि लैंड जैसे जैसे कम होती जाएगी लैंड अप्रिशिएट करती रहती है, लैंड हमेशा लंबे उस पर चलती है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं एक ऐसी दीनदयाल टाउनशिप की जो आपके लिए बेनिफिट है। इसके लिए मैं आपको दो तीन चीजें समझाना चाह रहा हूं। उसके लिए मैं आपको लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर लेके जाऊंगा, क्योंकि आपको मैं सोहना का जो मास्टर प्लानिंग है कि इस टाउनशिप की मास्टर प्लानिंग कैसे होगी वो आपको प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा। दूसरा, इस सोसाइटी के अंदर ऐसा क्या है जो बाकी सोसाइटियों के अंदर नहीं है। तो दोस्तों लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और जानते हैं आपके इस इन्वेस्टमेंट के बारे में। अगर आप चाहे रहने के लिए पर्पज से भी देख रहे हैं तो भी बेटर है और इन्वेस्टमेंट के लिए है तो भी बेटर है। तो मैं बात कर रहा हूं गोकुलम टाउनशिप की। गोकुलम की टाउनशिप का मैंने क्यों किया, क्योंकि इसके फ्रंट में है ना, जो ये वाला जो फ्रंट है मेन रोड के साथ, ये 300 मीटर का फ्रंट है जो सबसे बड़ा है और सबसे बड़े मेजर रोड के ऊपर है, 75 मीटर वाइड रोड के ऊपर। वो कैसे होगा मैं आगे आपसे डिस्कस करूंगा इसके बारे में। इसमें जो सोसाइटी के अंदर जो भी आपकी एमिनिटीज हैं वो सारी एमिनिटीज आपकी आती हैं। कनेक्टिविटी प्रॉपर DMIC बगल में है, आपकी सोहना रोड एलिवेटेड बगल में है, बाकी सारी जो एमिनिटीज हैं वो आपके बगल में आ जाती हैं। और अगर इसके साइट प्लान की अगर बात करूं तो इसमें देखो, अगर गार्डन पार्क भी है, आपके सारी चीजें हैं इसके अंदर, ये तो मोस्टली सोसाइटियों में आपको देखने को मिलेंगे। बात करते हैं सोसाइटी के अंदर। अगर आज आप विजिट करने जाते हैं इस टाउनशिप के ऊपर तो ये एक रेवेन्यू रास्ता है। इस रेवेन्यू रास्ते के ऊपर से आप इस प्रॉपर्टी के ऊपर विजिट करते हैं। उसके बाद जो ये जो वाला जो फ्रंट है ना, ये फ्रंट ये पूरा 300 मीटर का फ्रंट है, जो कि दीनदयाल के अंदर सबसे बड़ा फ्रंट है। और अगर ये जो रोड है ये है 75 मीटर प्रपोज्ड रोड है, यानी ये बनना है। और इसके फ्रंट में अगर देखें तो 50 मीटर की ग्रीन बेल्ट है इसके साथ साथ, और इसके साथ में अगर आपकी टाउनशिप पे जो एंट्री होनी है वो होगी 12 मीटर सर्विस लाइन से, यानी 75 मीटर आपका जो रोड है, फिर 50 मीटर की ग्रीन बेल्ट है और फिर 12 मीटर की सर्विस लाइन से है। तो इसी रोड से इस प्रॉपर्टी की एंट्री है और इस प्रॉपर्टी के बीचों बीच है ना 24 मीटर का और सेक्टर रोड है, एक ये भी कनेक्टिविटी है। उसके बाद इस सोसाइटी के अंदर इंटरनल 9 मीटर के रोड है, ठीक है। तो यानी जो ये सोसाइटी है टोटल 174 प्लॉट इसके अंदर आते हैं और उन प्लॉटों का साइज है 133 से लेके 179 स्क्वायर यार्ड तक। मोस्टली 90-95% ये टाउनशिप सोल्ड आउट है। ये पता नहीं क्यों नहीं नजर में आई, लेकिन जो इसकी जो यूएसपी है वो बहुत बड़ी है। इसके अंदर प्रॉपर गार्डन प्रॉपर दिए गए हैं और इसमें छोटे छोटे ब्लॉक के अंदर इसके प्लॉट है, यानी दो पार्ट के अंदर ये प्लॉट है वो डिवाइड हो गए, एक फेस ये वाला और दूसरा इस साइड वाला। तो यानी एक ही टाउनशिप के आपकी जो जेंट्री है वो भी ज्यादा नहीं हो रही। बीच में आपकी कनेक्टिविटी के लिए 24 मीटर का रोड ऑलरेडी है और फ्रंट में आपका मेजर कनेक्टिविटी यानी 75 मीटर वाइड रोड है। अब ये 75 मीटर रोड कौन सा है, क्योंकि इसका इफेक्ट इस टाउनशिप के ऊपर बहुत बड़ा पड़ने वाला है और जो ग्रोथ और जो रहने के जो पर्पज से जो चीजें आप यूज कर रहे हैं वो बहुत बड़ी होंगी। क्योंकि जहां पे बड़ा रोड, जैसे कि आज आप हर कोई चाहता है कि मैं सोहना रोड के ऊपर एक सस्ती ही चीज ले लूं, ये बहुत सस्ती है क्योंकि किसी टाइम के ऊपर ये जो सोहना रोड एलिवेटेड कॉरिडोर था तो ये ऐसे ही था जैसे आज ये है, लेकिन ये सोहना रोड से भी परफेक्ट ये चीज निकल के आनी है। वो कैसे, वो मैं आगे आपको ये चीजें सिखाने वाला हूँ और ये चीज जरूर देखना, आप समझ जाओगे कि एक्चुअल में जो हम आप लोगों के साथ जो शेयर करते हैं, जो नॉलेज शेयर करते हैं, वो आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। तो मैं आपको ये चीजें समझाने जा रहा हूँ, इसको थोड़ा सा आप ध्यान से सुनना। बेसिकली गोकुल की पुरानी वीडियो है, इससे आपको साइट और वहां की जो आप ये जो देख रहे हैं साइड में, ये आपका 75 मीटर रोड है जो खाली एरिया पड़ा है, प्रॉपर गेट वगैरह। ये तकरीबन 3 से 4 महीने पुरानी ये वीडियो है, तो मैंने ये वीडियो निकाली। अभी जो ये भी रोड है ये सारे के सारे ब्लैक टॉप हो चुके हैं और प्रॉपर तरीके से यहाँ पे प्लॉट है वो बिक चुके हैं, मार्किंग हो चुकी है, सीवरेज काम हो चुका है, ठीक है। और भी इसमें जून जुलाई तक की अगर मैं पोजीशन की बात करूँ तो जल्दी इसमें पोजीशन आने वाली है। तो इसमें जितने भी जो बैंक हैं सभी बैंकों से ये अप्रूव्ड है, चाहे SBI हो, HDFC हो, ICICI हो, हर बैंक से ये अप्रूव्ड है। कनेक्टिविटी, गार्डन्स वगैरह सब कुछ रेडी है। आप जल्दी यहाँ पे अपना मकान है वो बना सकते हैं, इन्वेस्टमेंट है वो डाल सकते हैं। तो इसका जो फ्रंट है वो 300 मीटर का है। अभी मैं आपको एक मास्टर प्लान के ऊपर भी ये चीजें समझाने वाला हूँ, जो सोहना का मास्टर प्लान है। तो इसके फ्रंट में जो खाली स्पेस जो आप देख रहे हैं, बीच में ये 24 मीटर रोड है जो डेवलपर ने अपनी साइड से बना दिया है कनेक्टिविटी के लिए। दोस्तों ये सोहना का मास्टर प्लान है। एक बार दोस्तों मैं इस टाउनशिप की एक्चुअल लोकेशन आपको दिखा देता हूँ, इसकी यूएसपी आपको बता देता हूँ, तभी मैंने ये मास्टर प्लान खोला है।
ये जो टाउनशिप है ये सेक्टर 7 के अंदर है। और दोस्तों ये जो टाउनशिप है ये इस 75 मीटर रोड के ऊपर लगती है। अब आप कहोगे जी ये वाला जो रोड है ये तो DMIC road है, DMIC के ऊपर टाउनशिप कैसे आ जाएगी? बेसिकली ये DMIC नहीं है, ये एक ऊपर ही ऊपर रोड बनाया गया है जो सोना के लिए है, जो पास किया गया है, जो सोना के ऊपर ही ऊपर चलेगा। जैसे आज गुड़गांव की अगर बात करें तो गुड़गांव पे एक्सटेंशन रोड है, एक्सटेंशन रोड के ऊपर से एक रोड की और प्लानिंग है, है ना, तो उसके ऊपर से निकलेगा। तो एक्सटेंशन जब रोड आया था तो ये आउटर रोड था इस एरिया का, तो उसी तरीके से अभी जो ये प्लानिंग में है तो ये रोड है 75 मीटर का जो सोना के बिल्कुल ऊपर ही ऊपर है। तो यानी सबसे जो सोना का जो मेजर रोड है वो आपका ये रोड बनेगा। इसके अंदर अगर हम देखें तो जो ये सेक्टर 8 है ये पूरा का पूरा ओपन सेक्टर, यानी इस सेक्टर के अंदर आपके स्टेडियम हो सकते हैं, पार्क आ सकते हैं, कुछ भी, ये ओपन है, इसमें कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगी। यानी आपकी सेक्टर 7 के पास एक ओपन एरिया है, ओपन स्पेस है, यानी आपके जो सेक्टर 7 में है जेंट्री ज्यादा नहीं होगी, ट्रांसपोर्टेशन की ऐसी समस्या नहीं आएगी। उसके बाद ये रेजिडेंशियल sector 7 है, उसके बाद सेक्टर 8 ओपन है। सेक्टर 9 ये पूरा का पूरा आपका IT sector है, यानी कमर्शियल सेक्टर है। ये भी सोना का सबसे बड़ा कमर्शियल सेक्टर है सेक्टर 9, क्योंकि ये इस बड़े रोड के ऊपर दिया गया है ताकि जो समस्या गुड़गांव के आज इंटरनल पार्ट, साइबर सिटी या अंदर के जो सेक्टर में जो जाम की स्थिति है वो सोना के अंदर ना बने। तो इसलिए जो ये डेवलपमेंट है जो कमर्शियल की है ये प्रॉपर आउटर उसके एरिया के अंदर दे दिया है, जिसकी वजह से जो मेजर रोड है उसकी कनेक्टिविटी यूज की जा सके। और उसके बाद ये वाला जो रोड है ये प्रॉपर आपका चला जाता है एक तो बल्लभगढ़ की तरफ, ये बल्लभगढ़ चला गया। ये वाला जो रोड है ये सीधा चला जाता है आपका पलवल की तरफ, ये सीधा पलवल चला गया, ठीक है। उसके बाद ये जो येलो, ये जो बाउंड्री देख रहे हैं, ये वाली जो बाउंड्री है, इसके इस साइड की अगर बात करूं तो ये है सोना, इसके इस साइड की अगर बात करूं तो ये है न्यू। यानी आप यहाँ प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो आपकी जो रजिस्ट्री है वो न्यू डिस्ट्रिक्ट में होगी, और अगर आप ये वाले एरिया के अंदर प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो आपकी रजिस्ट्री है वो सोना के अंदर होगी। इसमें ये देखने लायक है क्योंकि उसके बाद जो ये टाउनशिप है उसके बाद आपको ये ऐसा मौका नहीं मिलेगा कि आप सोना के अंदर प्रॉपर्टी है वो खरीद सके, क्योंकि दीनदयाल है बंद हो गई है। पहली बात तो छोटे प्लॉट नहीं आएंगे, अगर जो आ चुके हैं वो इतने रेट हैं कि आपको 1 लाख प्लस के रेट में चीजें मिलती हैं। आज यहाँ जाओगे तो आप यहाँ से रेवेन्यू रास्ते से इस टाउनशिप के ऊपर जाते हैं, ठीक है। अब मैं बात करता हूं आपके द्वारका एक्सप्रेसवे पे कि वहां क्या है। और एक चीज और है, जो सेक्टर 7 है, 7 के सामने पूरा ये पब्लिक सेक्टर है। इस पब्लिक सेक्टर के बगल में यानी यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल हो सकता है, यहाँ पे आपके पब्लिक के लिए कोई भी चीजें आ सकती है। यानी 610, 620, 630, ये क्या है, ये मैं आपको अभी एक बार मार्क करके दिखा देता हूँ कि ये इसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं। यानी इसमें मिनी सेक्रेटेरिएट आ सकता है, इसमें इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स आ सकता है, जेल आ सकती है, पुलिस आ सकती है, स्टेशन आ सकती है, अदर इंस्टीट्यूशनल आ सकते हैं, मेडिकल आ सकता है, इसमें कल्चरल रहेगा, रेजिडेंशियल रहेगा, इंस्टीट्यूट रहेगा, मेडिकल एंड हेल्थ इंस्टीट्यूट रहेगा, कल्चरल इंस्टीट्यूट, ये सारे कॉम्प्लेक्स इस सेक्टर के अंदर रहेंगे। यानी public and semi public area इसका बोला जाता है। यानी आप किसी भी सेक्टर के अंदर रह लो, ये जो चीजें हैं इसकी आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी ही पड़ेगी। और जहां पे ये है वहां प्रॉपर्टी के रेट देख लो, तो ये बेनिफिट आपको मिलेगा। <clears throat> उसके बाद अगर हम देखें सेक्टर 7 से ही सीधी कनेक्टिविटी आपकी ये वाली ही है, और ये आपका सोहना रोड एलिवेटेड कॉरिडोर। तो मतलब यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है, जो फ्यूचर डेवलपमेंट है, वो काफी अच्छी है। अभी मैं आपको एक चीज दिखा रहा हूँ, वो ये है कि जैसे कि यहाँ पे एक बना दिया क्लोवर लीफ फ्लाईओवर, जो DMIC को कनेक्ट करने का पर्पज था सोहना रोड एलिवेटेड को एंट्री देना, कनेक्टिविटी देना। तो ये रोड यहाँ से आते हुए ये फिर ऐसे हो जाता है, ये रोड ऐसे जाता है जो DMIC है, दिल्ली मुंबई कॉरिडोर। एक्चुअल में ये ऐसे बना हुआ है, ये ऐसे नहीं बना हुआ, ये DMIC नहीं है, यानी ये DMIC नहीं है, ये सेक्टर का ही रोड है। इसका एक एग्जांपल देता हूं आपको, ये मैं आपको सैटेलाइट से दिखाऊंगा। तो जैसे कि ये यहाँ पे है आपका, ये DMIC है। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो अगर कोई गांव ले लेते हैं, जैसे कि ये सिरस का है, तो यहाँ पे अगर देखिए ये गांव ये इसके ऊपर से है, DMIC इसके ऊपर से है, और ये सिरस का पीछे नीचे रह जाता है, DMIC इसके ऊपर से है। और उसके आगे देखें तो ये DMIC कहाँ जाके कनेक्ट हो जाता है वो भी देख लेते हैं। ये वाला जो रोड है ये है बल्लभगढ़ रोड, जहां पे 133 नोटेड है। ये जो 133 लिखा हुआ है ये है बल्लभगढ़ रोड। अब बल्लभगढ़ रोड है और इसके नीचे वाला जो रोड है 199 का, ये आपका रोड है जो पलवल को जाता है। तो ये दोनों यहाँ पे कनेक्ट होते हैं। तो अगर मैं इसमें देखूं आपके मास्टर प्लान में, तो ये यहाँ पे बल्लभगढ़ रोड कनेक्ट हो गया और इस DMIC के अंदर ये जो पलवल रोड कनेक्ट हो गया। तो ये जो DMIC है ये प्रॉपर ऐसे ऊपर की ऊपर है, ये ऊपर से जाता है ऐसे। तो ये तो DMIC है ही नहीं, ये तो आपका आउटर रोड है जो सोहना को कनेक्टिविटी देने के लिए है। तो इस मेजर रोड के ऊपर ये जो टाउनशिप है ये खरीदने का बहुत अच्छा मौका है, यानी आप इसमें ट्राई कर सकते हैं, रेट भी सस्ते हैं और आसपास की जो कनेक्टिविटी है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो उभर के आएगा वो बहुत बढ़िया है। यानी आप 3 से 4 साल तक इस एरिया के अंदर प्रॉपर्टी को होल्ड कर सकते हो, यहाँ पे आप अच्छा मकान बना सकते हो, रह सकते हो, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। क्योंकि अभी जो ये DMIC ऊपर को ले जाने का पर्पज ये था, क्योंकि जो ये जो रोड है जो अभी बना नहीं है 75 मीटर का, इसकी अभी लैंड रिक्वायरमेंट होनी है, ये हुई नहीं है, ये काम है GMDA का। और ये DMIC आता है सेंट्रल NHI के अंदर, ठीक है। तो ये आगे लैंड रिक्वायरमेंट करना और उसके बाद जितने भी मेजर रोड कनेक्टिविटी है, और ये जो रोड है आगे जाके यहाँ KMP के अंदर मिल जाता है, और ये आगे फ्यूचर में यहीं से KMP को कनेक्ट आगे किया जाएगा जे और एयरपोर्ट के साथ। तो यहाँ मल्टी कनेक्टिविटी यहाँ पे इस एरिया के अंदर आने वाली है। अगर आज भी अगर आप सोहना को नहीं समझ के आए हैं तो दोस्तों फिर कभी नहीं समझ पाओगे, कभी नहीं समझ पाओगे, ना ही आप उस रेट में प्रॉपर्टी ले पाओगे और फिर एप्रिसिएशन वाली बात आएंगी।
क्योंकि हो सकता है सोहना के अंदर स्टील +4 का कंसेप्ट ओपन हो जाए, क्योंकि वो एक न्यू डेवलपमेंट टाउनशिप है, वो रेडी होने वाली है, सिटी है, छोटी सी सिटी है, इसके अंदर स्टील +4 का कंसेप्ट दे सकते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से मैंने जितनी आप लोगों को चीज़ों सिखानी थी, समझाना था, वो मैं समझा चुका हूं। और इसके अलावा अगर आप इस चीज़ के अंदर इंटरेस्टेड हैं या एक्चुअल site visit करना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मिल सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म आपको मिलेगा, आप उसको फिल करके अपनी रिक्वायरमेंट डाल सकते हैं। हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करके आपको प्रॉपर site visit, project की डिटेल प्रॉपर तरीके से आपके साथ डिस्कस करेगी। तो मिलते हैं दोस्तों इसी प्रोजेक्ट की नेक्स्ट वीडियो में, जब हम इसकी एक्चुअल साइट के ऊपर जाके आपके साथ ये वीडियो शेयर करेंगे। कनेक्टिविटी हमने आपको समझा दी है, एक्चुअल साइट के ऊपर जाके भी डिस्कस करेंगे कि एक्चुअल साइट में वहां पे दिखती कैसे है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.